इंदौर के मल्हारगंज थाना क्षेत्र में दीपावली के एक दिन पहले हुई चाकूबाजी की घटना का मुख्य आरोपी अमन चिकना को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। वहीं चाकूबाजी की घटना का सी सी टी वी फुटेज भी सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। दरअसल इंदौर शहर में अपराध कम होने का नाम नहीं ले रहा। वहीं इंदौर के मल्हारगंज थाना क्षेत्र में दीपावली के एक दिन पहले क्षेत्र में रंगदारी जमाने के लिए अमन चिकना और उसके तीन साथियों ने मिलकर चाकूबाजी की घटना को अंजाम दिया था, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर भी जमकर वायरल हो रहा था। अमन चिकना द्वारा लोगों में दहशत फैलाने के लिए इंस्टाग्राम का इस्तेमाल कर आम जनता में भय का माहौल बनाया जाता था। वहीं पुलिस ने चाकूबाजी की घटना करने वाले मुख्य आरोपी अमन चिकना को गिरफ्तार कर लिया है और उसी जगह उसका जुलूस भी निकाला गया जहां चाकूबाजी की घटना को अंजाम दिया गया था। अमन चिकना पर उन्नीस से अधिक आपराधिक मामले पहले से कई थानों में दर्ज हैं। पुलिस द्वारा बाकी तीन आरोपियों की भी तलाश की जा रही है।
देखिए, दिवाली के पर्व के एक दिन बाद थाना मल्हारगंज क्षेत्र के अंतर्गत एक चाकूबाजी की घटना हुई थी, जिसमें मुख्य रूप से चार लोगों का नाम निकल के आया था। पुलिस ने इसमें सभी को हिरासत में ले लिया था, बट इनका जो मेन लीडर था, जो सरगना था इनका, अमन चिकना करके, जिसके विरुद्ध थाना मल्हारगंज के अंदर टोटल उन्नीस अपराध पेंडिंग है, जिसमें से कुल तीन तीन सौ सात के ऑलरेडी इसके विरुद्ध अपराध कायम थे। पुलिस द्वारा इसको लंबे समय से इसकी छानबीन की जा रही थी और हमारे द्वारा एक विशेष टीम बनाकर इसको पकड़ा गया और तत्पश्चात इसके ऊपर इसको गिरफ्तार कर वैधानिक कार्रवाई की गई।
तो जुलूस भी निकाला है।
देखिए, जैसा कि जुलूस जैसा तो कोई शब्दावली पुलिस की प्रोसेस में होता नहीं है। It's like कि हम सीन ऑफ क्राइम रिकंस्ट्रक्ट करने के लिए आरोपी को हमेशा घटनास्थल पर लेके जाते हैं, तो उसी प्रोसेस के तहत आरोपी को घटनास्थल पर scene of crime reconstruction construct करने के लिए ले जाया गया
तो सी सी टी वी भी वायरल हो रहा है।
था। देखिए, ये जो आरोपी था, जैसा कि मैंने बताया, इसमें कुल उन्नीस टोटल अपराध थे और सभी गंभीर प्रवृत्ति के अपराध थे। इसके द्वारा इंस्टाग्राम का इस्तेमाल कर कर अपनी छवि दिखाई जाती थी, जिससे और आम युवक भी शहर का इससे प्रभावित होता था और इसको फॉलो करने का प्रयास करता था। इसीलिए इसका सोशल मीडिया पे अच्छा नेटवर्क था, तो हमारे द्वारा इसके सोशल मीडिया नेटवर्क को भी ध्वस्त किया गया है और साथ ही साथ इसके ऊपर कड़ी वैधानिक कार्रवाई भी की गई है, ताकि कोई भी नवयुवक इनके झांसे में आकर क्राइम की दुनिया में अपना कदम ना रखे।